Hello friends, तो इस वीडियो पर मैंने बनाया glue gun. इसे मैंने Cardboard और पेंसिल से बनाया है। ये बहुत ही अच्छे से वर्क करता है। इसे आप मोबाइल का चार्जर से ही चला सकते हो। इसे कैसे बनाते हैं इसका पूरी डिटेल्स मैं इस वीडियो पर दिखाया है, तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना। तो फ्रेंड्स देख सकते हो इसका डिज़ाइन मैंने कर दिया और मैं कुछ इस प्रकार का दो पीसेस कटिंग कर लिया और एक Cardboard का पीस है। आप चाहते हो तो यहाँ पे PVC pipe का सीट भी यूज़ कर सकते हो। उसके बाद फ्रेंड्स देख सकते हो मैं कुछ इस प्रकार का एक Cardboard का पीस ले लिया और इसे हम फिक्स कर देंगे इसके साथ कुछ इस प्रकार से। तो चलिए इसे फिक्स कर लेते हैं। तो इसे फिक्स करने के लिए मैं ग्लू का यूज़ कर रहा हूँ। उसके बाद फ्रेंड्स हमें चाहिए कुछ इस प्रकार का एक टीन का सीट और फ्रेंड्स इसे हम कुछ इस प्रकार से मोड़ लेंगे। और देख सकते हो फ्रेंड्स ये है हमारा ग्लू स्टिक और ये इसके अंदर कुछ इस प्रकार से फिक्स हो जाएगा। तो चलिए इसे कटिंग कर लेते हैं। और फ्रेंड्स कटिंग करने के बाद कुछ इस प्रकार का है, तो देख सकते हो ये परफेक्टली हो गया है। तो चलिए फ्रेंड्स इसको हम सोल्डिंग कर देंगे। तो सोल्डिंग करने से पहले इसे थोड़ा सा हम घिस लेंगे, उसके बाद इस पर सोल्डिंग करेंगे। तो फ्रेंड्स देख सकते हो मैंने कुछ इस प्रकार से सोल्डिंग कर दिया। उसके बाद फ्रेंड्स हमें चाहिए एक पेंसिल। तो इस पेंसिल को हम छील लेंगे कुछ इस प्रकार से। और फ्रेंड्स इसके अंदर जो ग्राफाइट है इस ग्राफाइट को हम बाहर निकाल लेंगे। तो मैं यहाँ पे नाइफ का यूज़ करके कुछ इस प्रकार से छील लूँगा, उसके बाद इस ग्राफाइट को निकाल लेंगे।
तो देख सकते हो फ्रेंड्स मैंने कुछ इस प्रकार से इसे निकाल लिया है। उसके बाद फ्रेंड्स इसका जो साइड है इस साइड पे मैं कुछ इस प्रकार से कटिंग कर दूंगा। आपको कटिंग ज़्यादा नहीं करना है, सिर्फ यहाँ पे मार्किंग कर देना है। तो देख सकते हो फ्रेंड्स मैं दोनों साइड पे कुछ इस प्रकार का दो मार्किंग कर दिया। उसके बाद फ्रेंड्स मैं एक छोटा सा वायर लूँगा और इसको कुछ इस प्रकार से इसके साथ कनेक्ट कर लूँगा। तो इस साइड पे मैंने कनेक्ट कर दिया और दूसरे साइड पे भी कनेक्ट कर लूँगा। उसके बाद फ्रेंड्स इस साइड का जो वायर है इसको हम कटिंग कर लेंगे। उसके बाद फ्रेंड्स हमें चाहिए कुछ इस प्रकार का एक पाइप, और मोटर वाइंडिंग शॉप पे आप लोगों को इजीली मिल जाएगा। तो इसको हम इसके अंदर से कुछ इस प्रकार से ले जाएंगे और आपको ये बाहर निकाल लेना है। और ये जो वायर है इसको हम इस tin sheet के साथ सोल्डिंग कर देंगे। उसके बाद फ्रेंड्स हमें चाहिए कुछ इस प्रकार का टीन का सीट, और मैं छोटा छोटा करके दो पीस कटिंग कर लिया। और ये जो हमारा ग्राफाइट है इस ग्राफाइट को हम रोकने के लिए इसका इस्तेमाल करेंगे और इस टीन का सीट को सोल्डिंग कर देंगे। उसके बाद फ्रेंड्स इस टीन के सीट के साथ हम वायर को सोल्डिंग कर दिए थे, तो एक वायर लेंगे और यहाँ पे हम सोल्डिंग कर देंगे। तो फ्रेंड्स देख सकते हो हमारा हीटिंग एलिमेंट है वो बन गया है। तो देख सकते हो ये रहा इसका दो वायर। उसके बाद फ्रेंड्स मैं कुछ इस प्रकार का एक टीन का सीट यूज़ कर रहा हूँ और इस एलिमेंट को हम इसके अंदर से सोल्डिंग कर देंगे। तो पहले मैं इसको Cardboard के साथ फिक्स कर दूंगा। तो इसे फिक्स करने के लिए मैं सुपर ग्लू का यूज़ कर रहा हूँ। उसके बाद फ्रेंड्स इसको हम इसके साथ कुछ इस प्रकार से फिक्स करेंगे और इसके चारों तरफ हम सोल्डिंग कर देंगे।
तो फ्रेंड्स देख सकते हो मैंने कुछ इस प्रकार से सोल्डिंग कर दिया। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पे हम होल कर देंगे कुछ इस प्रकार से। तो उसके बाद हमें चाहिए कनेक्टर, और ये आपको इलेक्ट्रॉनिक शॉप पर इजीली मिल जाएगा। तो इस कनेक्टर को हम होल के अंदर से कुछ इस प्रकार से फिक्स कर देंगे। तो फ्रेंड्स कनेक्टर को वायर को हम हीटिंग एलिमेंट के वायर के साथ कनेक्ट कर लेंगे। तो इस वायर को, दोनों वायर को हम कनेक्ट कर लेंगे और दोनों वायर को हमें छोड़ देना है। तो इस वायर को हम PVC tape के साथ से कवर कर देंगे। उसके बाद फ्रेंड्स हमें चाहिए कुछ इस प्रकार का गैस पेस्ट switch. तो यहाँ पे मैंने होल कर दिया switch के नाप के अनुसार। तो इस switch को मैंने कुछ इस प्रकार से फिक्स कर दूंगा। उसके बाद फ्रेंड्स कनेक्टर का एक वायर को switch के साथ कनेक्ट कर लेंगे और एक वायर हमारा खाली रह गए थे जो है हीटिंग एलिमेंट का वायर, उसको switch का दूसरा पिन पे सोल्डिंग कर देंगे। तो चलिए फ्रेंड्स अभी जो इसके अंदर वायर्स था इस वायर्स को अच्छे से फिक्स कर देंगे। तो चलिए फ्रेंड्स अभी इसको हम कवर कर देंगे। तो इसके चारों तरफ मैं glue gun के साथ से ग्लू दूंगा और इसको अच्छे से फिक्स कर देंगे। उसके बाद फ्रेंड्स हमें चाहिए कि एल्यूमिनियम का वायर, और मैंने कुछ इस प्रकार से बेंड कर दिया इसे, और इसे हम इसके साथ फिक्स कर लेंगे और ये इसका स्टैंड हो जाएगा। तो देख सकते हो फ्रेंड्स मैंने कुछ इस प्रकार से फिक्स कर दिया। उसके बाद फ्रेंड्स हमें चाहिए USB cable. इस केबल को हम इस glue gun के साथ कनेक्ट कर लेंगे। तो चलिए अभी इसमें हम ग्लू स्टिक को भर देंगे। उसके बाद फ्रेंड्स इस USB cable को हम स्मार्टफोन के चार्जर के साथ कनेक्ट कर लेंगे। और फ्रेंड्स ये है 5 वोल्ट 2 एम्पियर का चार्जर। और फ्रेंड्स इसे 220 वोल्ट पे प्लग इन कर देंगे। तो दोस्तों देख सकते हो मैंने कुछ देर इसे हीटिंग होने दिया और ये हीट हो गया है और काफ़ी अच्छे से यहाँ से ग्लू आ रहा है।
तो फ्रेंड्स देख सकते हो बहुत ही अच्छे से वर्क कर रहा है और आप भी इसे घर पर बना सकते हो। और फ्रेंड्स वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक कर देना और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब भी कर देना। आप लोगों को ऐसे ही यूज़फुल वीडियो मिलती रहेगी। तो चलिए फ्रेंड्स फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।